गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स मैंने आपको दो कोशन डाले थे गुरूप के अंदर चलिए आज उनुका एक्स्पिरेंट कर देता हूँ हमारे पास पहला कोशन क्या है चार्ज ओफ पोजिटिव 5 माइक्रो कुलाम और 10 माइक्रो कुलाम और पैले स्ट इन एर एड़ दा कोर्नर्स A, B and C हमारे पास एक एकुलेटरिल ट्रेंगल है जिसके A, B, C वर्टिक्स पर कुछ चार्ज रखे गई है H पोजिटिव 5 माइक्रो कुलाम और B पोजिटिव पर रखा गया है पोजिटिव 10 माइक्रो कुलाम और यहाँ पर देख लीजिए C पोजिट पर जो कंसिडर किया है इन्होंने माइनस 10 माइक्रो कुलाम मेटा करना क्या है आपको यहाँ पर डेटरमाइन करना है जल्टैंट फोर्स ओन्दा चार्ज एट A A पोजिट पर जो चार्ज है F1 जो नेगेटिव चार्ज होगा उसकी जो इंटैंसेटी बनेगी एलेक्तिक फिल जो बनेगा जो फोर्स होगा वो इन्वा डेरेक्शन में होगा और इनके बिट्विन जो होगा यह हो जाएगा resultant force फॉस्ट फोर्स पोज रिजल्टेंट फोर्स में between a and b के बनता है अब देख लीजे यह आप पर यह जो एंगल बनेगा 120 बनेगा f1 is equal to f2 होगा definitely so आप find कर लेंगे यह आप पर because यह charge का magnitude and यह charge का magnitude दोनों equal है so force f1 is equal to f2 f1 is equal to 1 upon 4 pi epsilon 0 into q1 into q2 upon r square जो distance होगी 5 cm उसका मेटर में convert कर लेंगे यहां पर चले मैं इसको यहां पर कर देता हूं 5 into 10 to the power minus 2 meter अब होगा क्या यहां पर इसको solution करने के बाद जो force आएगा वो आजाएगा 180 newton along to be a direction देखिए यह इस direction में आएगा and f2 direction में जो force होगा along to ac यह हो जाएगा 180 newton because दोनों का magnitude सेम है हमारे पास system condition के अंदर suppose resultant force is f अगर हमने resultant force को f consider किया है diagram के coding so f is equal to f1 square plus f2 square plus 2 f1 into cos theta अब देखिए बच्चो f2 f1 दोन equal है तो मैं आप पे f2 को f1 put कर सकता हूं होगा क्या यह हो जाएगा 2 f1 square plus 2 f1 square cos theta f1 को मना जाएगा because power से root cancel out हो जाएगा and 2 plus 2 multiply cos 120 के value जो होती है वो minus 1 by 2 होती है and 2 से 2 cancel out यह हो जाएगा 2 minus 1 यह आजाएगा f1 that means जो resultant force होगा वो f1 के equal आएगा यहाँ पे answer जो होगा 180 Newton आजाएगा अब बात कर लिते हैं second question की four equal point charge each 16 microcolum are palaced on the four corners of a square of side 0.2 meter हमारे पास को एक square है इसकी जो एक side है 0.2 meter है basically square की सारी की सारी sides जो होगी वे equal होगी now find क्या करना है किसी भी एक point पर calculate the force on any one of the charges किसी एक point पर force आपको measure करना होगा students देखी यहाँ पे एक force जो apply होगा इस point से होगा इस direction में outward and second force होगा वह यहां से आप क्यों point से भी point से देख लिए यह force हो जाएगा F2 जो F2 force होगा वो Q2 से Q4 direction में लगेगा and F3 force जो होगा वो Q3 से Q4 के direction में होगा so यहाँ पर देखिए सारे के सारे charges equal है all charges equal to each other so F1 is equal to पहले आप यहाँ पर F1 find कर लिजिए and उसके बाद F2 and F3 बिको जो resultant force बनेगा वो इन दोनों के bitumen जाएगा यह कुछ ऐसे जाएगा resultant को मैं अपनाम देता हूं दोनों वाइड करने के बाद दिया पर force निकलेगा resultant चलिए अब कर लेते हैं चलिए बात कर लेता हूं F1 force जाब निकाल लेंगे 57.6 and F2 force जाब find करेंगे 28.8 newton so F3 is equal to F1 देखिए F3 जो है यहाँ पर डियाग्राम में देख लेजिए F3 जो है वो F1 के equal होगा so F3 is equal to 57.6 newton F dash माली जी resultant consider दोनों का resultant जबाब निकाल लेंगे यहाँ जाएगा 21.5 newton and F2 force is the direction of resultant force so दोनों को आप add कर दीजिए यहाँ पर net force निकल जाएगा इस corner point पर because इस point पर एक तो force लगेगा F2 and एक force लगेगा उसको नाम देते है F dash यह है resultant force इसके according आप यहाँ पर जब net force निकालेंगे यह resultant force and F2 force दोनों एड हो जाएगे ओके आप इसको चैसे note कर लेना thank you